Hello friends, welcome back to the channel. तो आज इस वीडियो में हम सीखेंगे किस तरह आप layering कर सकते हो, वोकल के ऊपर layering कर सकते हो और किस तरह से layering की जाती है और किस तरह आप उसको एक वाइट सा स्टीरियो सा फील दे सकते हो। प्रॉपर तरीके से बताऊंगा, एग्जाम्पल दूंगा आपको, बाकी आपने खुद जाके प्रैक्टिस करनी है और फिर आपको समझ आ जाएगा कि, कि कहाँ कहाँ कौन सी कौन सी जगह इस डबल टेक का आप यूज़ कर सकते हो, layering का यूज़ कर सकते हो और एडलिप्स का यूज़ कर सकते हो। तो वीडियो को पूरी ज़रूर देखना, थोड़ी सी लंबी हो सकती है पर मैं डिटेल में बताऊंगा, अपनी आवाज़ में बताऊंगा, अपनी बेसुरी आवाज़ में बताऊंगा, पर आपने एग्जाम्पल जो मैं सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ वो आप सीख लेना है, बाकी एग्ज़ाम जो मेरी वोकल है उसको इग्नोर कर लेना। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कोई भी मेरे पास कुछ भी नहीं था, क्योंकि इस सिखाने के लिए मैं खुद यहाँ पर आपको एग्जांपल दूंगा किस तरह आप रिकॉर्डिंग के टाइम रिकॉर्ड करोगे और किस तरह आप उसको लेयर भी करोगे, ताकि आपको एग्जैक्ट समझ आ जाए। डुप्लीकेट आपको पता ही नहीं करना होता है, तो यहाँ पर टेक्स लेने होते हैं। आप सबसे पहले मैं टेम्पो यहाँ पर टैप करता हूँ, कोई भी गाना, चलो मैं गुनगुनाता हूँ, गा के बताऊँगा, उसके बाद layering करके बताऊँगा किस तरह गाना आपने। चलो कोई भी गाना उठा लेता हूँ मैं। तू ही मेरी शब है सुबह है, तू ही मेरी, ठीक है। तो इसका टेम्पो 108 आ रहा है, चलो 110 के आसपास रख लेते हैं। जो भी आपका सॉन्ग का टेम्पो वो आप तो आपने सेट कर लेना, मैं तो एग्जांपल के लिए आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पर इसी तरह आप प्लस पे रिकॉर्ड एक ऑप्शन ट्रैक ले लोगे, एफ टू दबा के इसका नाम हम रख लेंगे भाखल, भाकल ट्रैक, vocal ट्रैक हमने इसका नाम रख लिया। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो मेन लीड होता है जो आप रिकॉर्ड करते हैं, आप इसी तरह रिकॉर्ड करते हो। तो यहाँ पर मैं सोर्स माइक ऑन कर लूँगा अपना, इनपुट वन, पहले यहाँ से बंद कर लेता हूँ मैं इसको ताकि मेरी आवाज़ डबल ना आपको सुनाई दे। तो सबसे पहले अपनी बेसुरी आवाज़ में मैं अपना लीड वोकल है फर्स्ट टेक यहाँ पर लूँगा लीड वोकल का, उसके बाद मैं लूँगा डी टी और उसके बाद हारमोनी, ठीक है, अलग अलग तरीके से pitch up, octave up and octave down का लूँगा, फिर हारमोनी कहीं कहीं और फिर एडलिप्स भी बता दूंगा आपको। तो सबसे पहले हम लेंगे मेन टेक, रिकॉर्डिंग शुरू। <coughs> यार एक तो खांसी ने मेरे दिमाग ख़राब कर दिया है। तो रेडी, तू एक मिनट, कहाँ मैंने ट्रैक सॉन्ग पे आपको ले आना है, नहीं तो आपकी रिकॉर्डिंग नहीं होगी। प्लेलिस्ट में रिकॉर्डिंग के लिए सॉन्ग पे आपने क्लिक कर देना है। अब दोबारा से यहाँ पर मैं शुरू करता हूँ। तू ही मेरी शब है सुबह है, तू ही दिन है मेरा, तू ही मेरा रब है जहाँ है, तू ही मेरी दुनिया।
फिलहाल के लिए इतना ही रिकॉर्ड करते हैं। ये हो गया हमारा मेन टेक, जो आप हर टाइम इस तरह का ही टेक लेते हो, एक सिंगल टेक लेके। और इसको सॉरी कहाँ जा रहा है ये, हम्म, कट कर लेता हूँ मैं यहाँ से इसको। ओके, तो ये हो गया हमारा मेन टेक। तो आप इसी को भी कई बार क्या होता है, मान लो जैसे ये मेरा कोरस है, तो ये कोरस में आप क्या कर सकते हो, डबल टेक ले सकते हो। डीटी नाम आपने सुना होगा, डबल टेक। तो डबल टेक आपने क्या लेना है, जो ये सेम वोकल है इसके दो टेक लेने या फिर चार भी ले सकते हो अपने हिसाब से। मैं तो ये बोलता हूँ दो काफ़ी होते हैं। जो भी आपके पास सिंगर आए पहले उससे मेन टेक लो और दूसरी बार दो बार उसको सेम तरीके से ऊपर की तरह नीचे भी गाने की को बोलो, सॉरी। और <coughs> यार, और इससे क्या होगा, फेजिंग इशू आ जाते हैं। अगर इसी को आप यूँ करके डुप्लीकेट कर दोगे यूँ करके, तो ये क्या फेजिंग इशू आपके पास करेगा। तो इसलिए डुप्लीकेट नहीं करना है, तो उसको सिंगर को बोलो कोरस में इस इफेक्ट का यूज़, आप कोरस इफेक्ट आपने सुना ही होगा, कोरस इफेक्ट बोलते हैं। Layering तो मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि layering में आता है कि इस तरह लेयर भी कर सकते हो वोकल वाइट साउंड कराने के लिए। तो कोरस के लिए मैं दो टेक और लूँगा, लेफ्ट एंड राइट, ठीक है। तो यहाँ पर मैं हम्म, चलो यहाँ पर दोबारा से रिकॉर्ड करते, एक बार फिर दो टेक लेंगे, एक लेफ्ट उसको हम पैन करेंगे, एक को राइट करेंगे। तो दोबारा से गाता हूँ, सेम लाइनें मैं दोबारा से गाता हूँ। तू ही मेरी शब है सुबह है, तू ही दिन है मेरा, तू ही मेरा रब है जहाँ है, तू ही मेरी दुनिया। ये हमारी होगी दो टेक। दूसरा टेक, एक और टेक लेना हम ले गए अब राइट वाला, लेफ्ट वाला हमने ले लिया। फिर से रिकॉर्ड करूंगा, सेम vocal रिकॉर्ड करना आपने। तू ही मेरी शब है सुबह है, तू ही दिन है मेरा, तू ही मेरा रब है जहाँ है, तू ही मेरी दुनिया। ये क्या हो गया, अब इसका नाम हम करण करेंगे, यहाँ पर एफ टू दबाएंगे, इसको लिखेंगे हम वोकल लेफ्ट, और नीचे वालों को क्या करेंगे एफ टू दबा के वोकल are भी आप लिख सकते हो, पूरा नहीं है ज़रूरी पूरा लिखने के लिए, आप इस तरह आर भी लिख सकते हो, इसको ज़रूरी नहीं है इस तरह का लिखना आपने। यहाँ पर लेफ़्ट के लिए बड़ा एल यूज़ कर सकते हो। तो बहुत सिंपल है, बस ध्यान से देखना आपने। तो ये आप क्या करोगे <clears throat> अब इसको अगर आपने लेफ़्ट लेना है तो इसको लेफ़्ट लोगे आप, फोर्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट जितना भी लेना है, फोर्टी परसेंट आप इसको मैं लेफ़्ट लूँगा, और नीचे वाला को राइट लिखा है तो इसको मैं फोर्टी फिफ्टी परसेंट राइट लेके जाऊँगा। पहले हम इसको नॉर्मल सुनेंगे बिना पैन किए हुए, नॉर्मल सुनते हैं किस तरह का साउंड कर रहा है।
तू ही मेरी शब है सुबह है तू ही दिन। एक बार सोलो सुनाता हूँ। सोलो सुनाता हूँ इसको इस तरह का साउंड कर रहा था सोलो। ओए सॉरी कहाँ गया इसको बंद कर लिया मैंने।
तू ही मेरी शब है सुबह है तू ही दिन है मेरा।
अब डबल टेक लेने के बाद डीटी बोलते हैं इसको हम।
तू ही मेरी शब है सुबह है तू ही दिन है मेरा। तू ही मेरा
अब मैं क्या करूँगा इसको 40 परसेंट या 30 45 परसेंट लेफ़्ट ले जाऊँगा और इसको फिफ्टी परसेंट के आसपास राइट को ले जाऊँगा। अब सुनते हैं किस तरह का साउंड कर रहा है। ये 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 हो गए हमारे डी टी डबल टेक।
तू ही मेरी शब है सुबह है तू ही दिन है मेरा। तू ही मेरा रब है जहाँ है तू ही मेरी दुनिया।
बहुत ही सिंपल। तो इस तरह से आप ले सकते हो डी टी। ये तो हो गया डी टी के यहाँ पर पहले लीड बॉक्स, ये हो गया हमारा लीड और ये हो गया डी टी। अब क्या करना आपने, <clears throat> आप इसके चार लेयर भी बना सकते हो, ठीक है, चार टेक भी ले सकते हो, चारों को अलग अलग तरीके से, सेम गोवा के चार को अलग अलग तरीके से लेफ्ट राइट अपने हिसाब से रख सकते हो, पर लेने है टेक सी, डुप्लीकेट नहीं करना है सेम वोकल को। और इसके बाद आप मैं क्या करूँगा, अब लूँगा ऑक्टेव हायर और ऑक्टेव डाउन, ठीक है। फिर विस्पर भी मैं इसमें ले सकता हूँ, विस्पर तू ही मेरी, इस तरह से तू ही मेरी शब, इस तरह से गा के स्टाइल में आप गा, गा सकते हो। तो मैं अब क्या करूँगा, ऑक्टेव पहले ऊपर वाला, उसके लिए क्या कर सकते हो आप, ऊपर वाली रेंज में आपने गाना है, पतली लड़की की तरह आवाज़ में गाना है,
तू ही मेरी शब है,
इस तरह से पतली आवाज़ कर लेनी है। ऑक्टेव मतलब पतली आवाज़ कर लेनी है थोड़ी सी, या फिर ऊपर से भी गा सकते हो आप। हम्म, चलो मैं पतली आवाज़ में गाऊंगा पहले इसके साथ। रिकॉर्डिंग ऑन। <coughs> यार पता नहीं क्या हो गया मेरे को।
तू ही मेरी शब है सुबह है तू ही दिन है मेरा, तू ही मेरा रब है जहाँ है तू ही मेरी दुनिया।
इस तरह से ऊपर को गा लिया मैंने, ये हो गया ऑक्टेव अप। इसको मैं ऑक्टेव प्लस का निशान भी इसमें रख सकता हूँ मैं, या फिर यूपी रख सकता हूँ इसका नाम यूपी मतलब ऑक्टेव अप। अब करूँगा ऑक्टेव डाउन। ऑक्टेव अप आप पतली आवाज़ में गा सकते हो, या फिर आप अपने नाक को बंद करके भी गा सकते हो। नाक को बंद करके
तू ही मेरी शब है,
इस तरह से भी गा सकते हो। तो मैंने इस तरह से जिसकी रेंज अच्छी है वो ऊपर वाले ऑक्टेव से भी गा सकता है, ऊपर वाले। एक बार सुनते हैं किस तरह इसके साथ ये सुनाई दे रहा है।
तू ही मेरी शब है, सुबह है, तू ही दिन है मेरा।
तो देखा, देखा कितना पावरफुल वोकल यहाँ पर बन गया। अब ऑक्टेव डाउन, ऑक्टेव डाउन किस तरह गाना है आपने, जो आपकी स्केल है, चलो मैं यहाँ तो ऐसे ही गा रहा हूँ, जो आपकी स्केल है उसमें आपने षड्ज नीचे वाले ऑक्टेव में गाना बेस टोन बना के, जैसे तू ही मेरी <coughs> अरे यार काफ़ी दिन हो गए मेरे को खांसी बहुत ज़्यादा लगी हुई है, तो इग्नोर कर देना यार। अब गाना आपने मोटी आवाज़ में आराम से बैठ के, जैसे इसके स्केल के साथ मैच करना। चलो यहाँ तो मेरे पास कॉर्ड वगैरह है नहीं, फॉर मैं तो एग्जांपल के लिए आपको बता रहा हूँ।
तू ही मेरी शब है।
अब आपने गाना है तू ही मेरी शब है सुबह है, अपने वोकल को बेस टोन में गाना, बेस टाइप में गाना, ठीक है। अब गाऊंगा मैं ऑक्टेव डाउन में, तू ही मेरी शब है, ओके। तू ही मेरी शब है सुबह है, तू ही दिन है मेरा, तू ही मेरा रब है जहाँ है, तू ही मेरी दुनिया। तो बस आपने स्केल में रखना है। तो मैं तो इसलिए गा रहा हूँ यहाँ पर आपको बताने के लिए, आपने जो कॉर्ड आप पीछे प्ले हो रही है उसी स्केल में रहना है। पर जैसे मान लो ये जो सॉन्ग है वो एफ़ पे है, तो आपने क्या करना, नीचे वाला एफ़ पकड़ना अपने पियानो रोल पे और उसके साथ गाने की कोशिश करनी है, और ऑक्टेव अप में ऊपर वाला ऑक्टेव में पकड़ना है तो उसके साथ मैच करने की कोशिश करनी है। अब सुनते हैं।
तू ही मेरी शब है, सुबह है, तू ही दिन है मेरा।
तो इस तरह से आप रिकॉर्ड कर सकते हो, डबल टेक ऑक्टेव भी कर सकते हो रिकॉर्ड। ज़रूरी नहीं ऑक्टेव आपने करना ही है, कर भी सकते हो नहीं भी कर सकते हो। अगर डबल टेक लेना उतना भी काफ़ी होता है, लेफ्ट राइट। तो आपने क्या करना, फिर इसकी वॉल्यूम है वो मेन जो लीड है उसे पीछे ही रखनी है, ठीक है। डबल वाला इफेक्ट ये हो गया, इस तरह वॉल्यूम रखी, ऑक्टेव हायर, तो इसको आप पूरा लेफ्ट भी ले सकते हो, पूरी तरह लेफ्ट भी ले सकते हो, और ऑक्टेव डाउन को राइट में भी प्लेस कर सकते हो, और आवाज़ इसकी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो ताकि ये मेन लीड के साथ क्लैश ना करे। बाकी तो आपको अपने ऊपर डिपेंड है किस तरह से आपने बैकग्राउंड में रखना है, क्योंकि ये बैकिंग वोकल है तो बैकग्राउंड में रहेंगे। अब एक बार सुनते हैं।
तू ही मेरी शब है सुबह है तू ही दिन है मेरा। तू ही मेरा रब है जहाँ है तू ही मेरी दुनिया।
तो ये हो गया आपके पास layering ठीक है। आप इसको हल्का सा भी रख सकते हो फिफ्टी सिक्सटी परसेंट जिस हिसाब से रखना है। और ये बेस वोकल को मैं हमेशा सेंटर में रखता हूँ ताकि ये सेंटर में ही साउंड करे, लेफ़्ट राइट में ज़्यादा सही नहीं लगेगा। और अब नेक्स्ट आती है हारमोनी। हारमोनाइज आप कहीं भी कर सकते हो, जैसे आप इसका यूज़ कहीं भी कर सकते हो, जैसे कि ज़रूरी नहीं है पूरे में, कहीं कहीं भी आप यूज़ कर सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ कहीं कहीं कैसे यूज़ कर सकते हो। जैसे आपको लग रहा है सिर्फ यहाँ पर मैंने इसको हारमोनाइज करना है, सॉरी डबल करना है, कोरस वाला इफेक्ट देना है दुनिया पे, ठीक है।
तू ही दिन है मेरा।
ये रा पे मैं यहाँ पर इसको डबल टेक सिर्फ रा पे लेना चाहता हूँ, तो इस तरह आप रा पे भी ले सकते हो या फिर यहाँ पर जहाँ आपको लग रहा है वहीं पर आप इसको रख सकते हो, ठीक है। जैसे मैं पहले में यहाँ पर नहीं रखूँगा इसको, इस तरह से पहले नॉर्मल सिंगल लीड यहाँ पर आ रहा है मेरा, कुछ भी हो सकता है, यहाँ से सिंगल आ रहा है, जैसे यहाँ पर आपका कोरस आया और वैसे ही आपने इस तरह layering करी है ताकि आपका वाइड, जहाँ भी आप लगता है आपको वाइड साउंड कराना है वहाँ आप वाइड साउंड करा सकते हैं। जैसे यहाँ पर सिंगल आया वोकल इस तरह से,
मेरा तू ही मेरा रब है जहाँ,
इस तरह से आप करा सकते हो उसको। और आप कहीं भी इसको रख सकते हो, ऐसे नहीं है कि या आप इसको बिल्कुल यहाँ भी रख सकते हो, हारमोनी टाइप ना एंड में भी रख सकते हो, ज़रूरी नहीं है पूरे वोकल में रखना, जहाँ जहाँ आपको लग रहा है वहाँ भी रख सकते हो। एक एक वर्ड के पास भी इसको रख सकते हो आप, एक एक वर्ड का डबल टेक भी ले सकते हो जैसे मैंने लिया। और इसको सुनाता हूँ मैं,
जहाँ है तू ही मेरी दुनिया।
तो इस तरह से हारमोनाइज आप कर सकते हो, हारमोनी का यूज़ कर सकते हो, इस तरह से हारमोनी का यूज़ कर सकते हो कहीं कहीं। और नहीं तो क्या आप पूरे जो कोरस है आपका वहाँ पर आप डबल टेक ले सकते हो कोरस में, मैन आपका लीड चलेगा, जैसे कोरस आएगा वहाँ पर, जैसे रैप वोकल में ये सिर्फ दो चीज़ें होती है, लेफ्ट एंड राइट कोरस होता है और ये कोरस वाला फील दिया होता है एक मिडल में और दो लेफ्ट एंड राइट से। ज़रूरी नहीं है ज़्यादा भी टेक लेने, दो टेक काफ़ी होते हैं, पर डुप्लीकेट नहीं करना, टेक ज़रूरी लेने हैं जब आपने इस तरह से करना। कोरस में ये इफेक्ट दे सकते हो आप, नाम इसका कोरस इफेक्ट होता है। और ऑक्टेव अप ऑक्टेव डाउन भी आप यूज़ कर सकते हो। और जहाँ जहाँ गैप है, जैसे रैप रूप वाले हैं, वहाँ पर आप एड लिप्स भी ऐड कर सकते हो। जैसे कहीं भी आपको आ रहा है प्ले करके,
तू ही मेरी शब है, शब है।
इस तरह से। चलो एक बार जहाँ जहाँ गैप है वहाँ कुछ मैं एड लिप्स बोलूँगा, जैसे रैप वोकल में होते हैं, आप इसमें भी यूज़ कर सकते हैं कहीं भी।
एक मिनट, इसको ऑन ही करता हूँ।
तू ही मेरी शब है सुबह है तू ही दिन है मेरा। मेरा।
तो इस तरह से ऐड कर सकते हो आप, इसको बोलते हैं एड लिप्स। एक एक वर्ड कहीं कहीं आप उसको अपने हिसाब से गा रहे हो। चलो दोबारा से लेते हैं एक बार।
तू ही मेरी शब है सुबह है तू ही दिन है मेरा। मेरा। तू ही मेरा रब है जहां है तू ही मेरी दुनिया। दुनिया।
कितना वाहियात आ रहा है, डर जाओगे आप एक बार सुनते हैं। पर इस तरह मैं सम, समझा रहा हूँ आपको, समझ आओ किस तरह से एड लिप्स ऐड कर सकते हो।
तू ही मेरी शब है सुबह है तू ही दिन है मेरा। मेरा। तू ही मेरा रब है जहां है तू ही मेरी दुनिया।
<laughs> काफ़ी वाहियात लिरिक्स एड लिप्स हुए हैं। तो एड लिप्स आप इस तरह से ऐड कर सकते हो, इसका नाम एड लिप्स दे सकते हो कहीं कहीं, जैसे रैप वोकल में होता है ना ये कम ऑन प्र, इस तरह से आप ऐड कर सकते हो कहीं भी एड लिप्स। तो यही था layering किस तरह कर सकते हो। मैंने फॉर एग्जांपल आपको सारा कुछ बता दिया है किस तरह से आप डी टी लेने हैं। ये हो गए left and right double take आपके, फिर octave up and octave down भी आप ले जा सकते हो, नहीं तो आप हारमोनी का यूज़ भी कर सकते हो। हारमोनी का यूज़ कैसे करना है मैं आपको फॉर थोड़ा सा एग्जांपल दे देता हूँ किस तरह आप यूज़ कर सकते हो हारमोनी का। हम्म, पियानो का प्रीसेट लेता हूँ कोई भी, जैसे कि मैं सॉन्ग को प्ले करता हूँ, क्या की आ रही है इसकी।
तू ही मेरी शब है सुबह है तू ही दिन है मेरा। तू ही मेरा रब है जहां है तू ही मेरी दुनिया।
एफ एफ इसकी स्केल है, तो एफ माइनर के जो कॉर्ड है इसमें, हम्म, तो आप हारमोनी का यूज़ कैसे कर सकते हो। मान लो यहाँ पर एग्जांपल देता हूँ मैं, एफ माइनर कॉर्ड है, स्केल है सॉरी, तो ये होगी एफ माइनर कॉर्ड। हम्म, इसको इसके नीचे रखते हैं।
तो हारमोनी किस तरह गा सकते हो आप? पहला जो आपका मेन वोकल है वो यहाँ पर है, दुनिया, यहाँ सा आ रहा है। फिर आप क्या कर सकते हो, थर्ड पे इसको इतना ऊपर भी गा सकते हो सा को, यहाँ पे इस वाले नोट पे एंड में हार्मोनाइज करने के लिए, ठीक है। ये हो गया थर्ड या फिफ्थ, फिफ्थ हारमोनी या थर्ड हारमोनी। किस तरह से देखो, जो यहाँ पर एंड में वर्ड आ रहा है, अब मैं यहाँ पर इसको हार्मोनाइज करूँगा। ये नीचे ऑक्टेव बंद कर लेता हूँ, जैसे ये दुनिया है ना यहाँ पर,
मेरी दुनिया मेरी दुनिया।
और इस दुनिया को मैं यहाँ पर एफ, ये स्केल है इसकी, यहाँ पर आ रहा है दुनिया। अब मैं इसको दुनिया को यहाँ पर लाने की कोशिश करूँगा, या फिर आप न्यू टोन में भी इसको कर सकते हो हार्मोनाइज, हारमोनी के जो काफ़ी प्लगइन आते हैं। नहीं तो आप क्या कर सकते हो खुद से, आप क्या कर सकते हो, एफ की जगह ये जी शार्प यहाँ पर मैं प्रेस करके रखूँगा और इसके साथ या वाला जो है ना दुनिया, दुनिया यहाँ पर करूँगा, दुनिया यहाँ पर करूँगा, ठीक है। थर्ड पे दुनिया, यहाँ पर फिफ्थ फर्स्ट पे आ रही है दुनिया, यहाँ पर थर्ड पे करने की कोशिश करता हूँ ऑन करके।
तू ही मेरी शब है।
मेरी <laughs> और
मेरी
एक मिनट यार, दुनिया, और इस यहाँ को एफ की जगह मैं जी शार्प पे गाऊंगा, दुनिया। रेडी,
मेरी दुनिया।
ये हो गया एफ पे, ठीक है। अब इसी में मैं क्या गाऊंगा, इसको बंद करके अब क्या करूँगा मैं, एफ की जगह मैंने जी शार्प पे गाया हारमोनी, ठीक है, थर्ड हारमोनी गाई। यहाँ पर मैं इसको एफ सेवन पियानो रोल पे ले जाता हूँ एक बार। हम्म, ये गाया पहले या एफ पे था, अब मैंने यहाँ से थर्ड पे गाया एफ, या अब इसको मैं क्या करूँगा, फिफ्थ के फिफ्थ पे गाऊँगा, फिफ्थ नोट पे, फिफ्थ हारमोनी, पा से पा पे गाऊँगा इसको, यहाँ पे इतना ऊंचा गाऊंगा। गा पाऊंगा क्या? रेडी?
मेरी दुनिया।
एक बार सुनते हैं अब। तो इस तरह से आप हारमोनी इस तरह से आप जनरेट कर सकते हो, ठीक है। थर्ड ऑक्टेव में, ये सॉरी थर्ड या फिफ्थ हारमोनी इस तरह से जनरेट कर सकते हो। ये तो चलो ऐसे ही मैं एग्जांपल बता रहा हूँ आपको, ये थोड़ा सा डिले भी होता है मेरे पास, मेरी आवाज़ थोड़ी लेट सुनाई देती है इसलिए आगे पीछे हो जाता है। तो यहाँ देखो हारमोनी इस तरह कर सकते हो आप, हारमोनी की भी दो लेयर आप इस तरह से कर सकते हो। अब सुनते हैं यहाँ पर।
तू ही मेरा रब है जहाँ है, तू ही मेरी दुनिया। तू ही मेरा रब है जहाँ है, तू ही मेरी दुनिया।
चलो यहाँ इस तरह से गाया था मैंने, और आप वैसे गवा सकते हो जैसे कि आप, जैसे कि ये यहाँ पर है उसी तरह इसको गवा सकते हो, यहाँ इस तरह से गवा सकते हो। आई होप आपको समझ आ गया होगा किस तरह से आप, चलो यहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है पर आप समझ गए होंगे किस तरह आप कोरस इफेक्ट और vocal layering कर सकते हो। यहाँ पर मैंने क्लियर ही बता दिया है, पांच लेयर है आपको ले, आप पांच लेयर ले सकते हो। पहली होगी लेफ्ट, फिर राइट, फिर ऑक्टेव अप में गाना है ऊंची आवाज़ में, ठीक है, ऊंचे स्केल में। जैसे आपका एफ, एफ स्केल है तो पहले नीचे नोट से गाना है, फिर जहाँ से आप गा रहे हो ऊपर वाले ऑक्टेव, एक ऑक्टेव में ऊपर वाले एफ से गाना है, और फिर ऑक्टेव डाउन, ऑक्टेव डाउन में आपने क्या करना है, यहाँ पर ऑक्टेव अप ही हुआ है, ऑक्टेव डाउन में आपने क्या करना है, नीचे वाली बेस नोट में गाना है अपना, और उसके बाद आप हारमोनी कहीं कहीं जहाँ आपके लंबे नोट है वहाँ पर हारमोनाइज कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पर अभी लास्ट में बताया आपको। तो इस तरह से आप vocal layering कर सकते हो। एक तो मेरे को जुकाम लगा और मेरा गला भी बैठा हुआ है, खांसी ऊपर से, तो आई होप आप समझ गए होंगे। अब जाके प्रैक्टिस करो, आपके पास कोई भी सिंगर है तो इसकी तरह कोरस में आप इसका यूज़ कर सकते हो जहां आपके कोरस है। फिर मैंने एडलिप्स भी बताया आपने आपको कि किस तरह एडलिप्स भी आप ऐड कर सकते हैं। तो अब इसकी मिक्सिंग की वीडियो जिसको चाहिए वो कमेंट कर दो, किस तरह आप इसको बैकिंग वोकल को मिक्स करते हैं उसके लिए कमेंट कीजिए, मैं वीडियो ला लूँगा। तो ये वीडियो थोड़ी ऐसी थी, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, फिर भी आप समझ गए होंगे। एक बार जाके खुद प्रैक्टिस करो अपना वोकल रिकॉर्ड करके किस तरह होता है, और वाइडर साउंड के लिए इस तरह की layering आप कर सकते हो। तो जो भी गलतियां थी वो भी कमेंट में बताओ, और बाकी अब वीडियो आती रहेंगी, और प्यार जैसे बाकी वीडियो को प्यार दे रहे हो वैसे इस वीडियो में भी प्यार देना। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून।